नमस्कार दोस्तों, Digital2Sports पर फिर एक बार आपका बहुत बहुत स्वागत है प्रिडिक्शन और प्रीव्यू के इस वीडियो में, क्योंकि हम हर एक मुकाबले के बारे में बात करते हैं बस आप लोगों के लिए। और आज हम ऐसा मुकाबला लेकर आए हैं जिसमें उलटफेर होने के काफ़ी आशंकाएं बताई जा रही है। Netherlands vs Sri Lanka. Netherlands ने अपने पिछले मुकाबले में धमाकेदार परफॉर्मेंस किया दक्षिण अफ्रीका को हराकर, और अब उनका मुकाबला होने जा रहा है Lucknow में Sri Lanka के साथ। निषाद भाई वैद्य, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, thank you so much, आपने मुझे इस वीडियो के लिए बुलाया, मगर मुझे ये थोड़ा सा एक कठिन परीक्षा का पेपर नजर आ रहा है।
देखिए, परीक्षा तो दोनों ही टीमों की होगी। Lucknow में पिछले पांच मुकाबलों की यहां बात करें तो average first inning score is 253, average winning score batting first is 269, यानी कि इस विकेट पर, इस मैदान पर बहुत ज्यादा रन नहीं बनते।
हाँ, और हमने देखा कैसे कि ये थोड़ा बेहतर हो गया पिछले कुछ मुकाबलों में, उसके पहले नहीं बन रहे थे, जबकि अभी सर्कल अब स्क्वायर में देखा है कि नया बनाया गया है। मगर वो जो ऑस्ट्रेलिया Sri Lanka का जो मैच था, Sri Lanka और भी रन बना सकते थे, वहां बनने के आसार थे, बट then they collapsed.
जी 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 करेक्ट। इसीलिए देखिए पांच मुकाबलों में इकहत्तर विकेट गए हैं। पेसर्स को भी लगभग उतने ही विकेट मिले हैं, बावन प्रतिशत, और स्पिनर्स को भी अड़तालीस प्रतिशत। तो आपका स्पिन और पेस अटैक दोनों अच्छा होना चाहिए, और इसीलिए क्या ये थोड़ा सा Netherlands के हक में बात बनती है, क्योंकि उनके पास दोनों ही जो अटैक है बहुत कारगर नजर आ रहे हैं।
हाँ, और अभी कंसिडरिंग जो पहले हुआ है उसको भी थोड़ा ध्यान में रखते हैं कि Sri Lanka और Netherlands के बीच में अब तक कुल मिलाकर पांच मैच खेले गए वन डेज।
वन डेज। जी जी जी
पहले Sri Lanka ने डोमिनेट किया, मगर World Cup qualifiers के दौरान पंकज, आप और हम कमेंट्री कर रहे थे उस पर, तभी जो एक मुकाबला था जो जो फाइनल के पहले खेला गया था, Netherlands came pretty close.
करेक्ट, Exactly. और देखिए पांच नील का रिकॉर्ड लेकर डेफिनेटली उतरेंगे Sri Lanka, but the fact remains that Netherlands are going to be very very strong, that is going to be very very important. और निषाद, यहाँ पर अगर हम दोनों ही टीमों की तुलना करते हैं तो अब इस समय दोनों ही टीमें लगभग लगभग इक्वल नजर आती हैं।
हाँ, मगर पॉइंट्स टेबल पर एक बार नजर डाल लेते हैं, क्योंकि एक इंटरेस्टिंग बात आप सबको दिखेगी।
बिल्कुल,
और पंकज, पता है वो क्या है?
क्या है,
Netherlands ने जीत दर्ज की है अभी World Cup में, Sri Lanka ने अभी तक अपना खाता खोला नहीं है।
Sri Lanka एकमात्र ऐसी टीम है इस पूरे विश्व कप में जिसने अब तक एक भी जीत नहीं दर्ज की है, जबकि Netherlands के पास दो पॉइंट है। इनफैक्ट मुकाबले में Netherlands अगर जीत जाता है तो उनके लिए एक बहुत बड़ी छलांग होगी इस पॉइंट्स टेबल में, जो कि एक अविश्वसनीय हो सकती है, क्योंकि उनके दर्जे का क्रिकेट जो है फिलहाल बहुत ही ज़बरदस्त खेला जा रहा है। आइए सबसे पहले Sri Lanka के स्क्वाड पर नजर डालते हैं, और यहाँ पर Dasun Shanaka क्या वो पूरी तरीके से फिट है? ये भी खबर आई है कि चमिका और एंजेलो मैथ्यूज को रिजर्व करके बुलाया गया है।
जी, एंजेलो मैथ्यूज और दुष्मंता चमीरा को रिजर्व्स की तरह बुलाया गया है और अगर कोई और इंजरीज हुए तो फिर एक बदलाव किया जा सकता है, वो आईसीसी का प्रोसेस पूरा फॉलो करना पड़ता है।
चमीरा, हाँ यस, लेकिन यहाँ पर देखें तो दिमुथ करुणारत्ने का खेलना कितना होगा पता नहीं, बट पथुम निसंका, कुशल परेरा और सदीरा समरविक्रमा और कुशल मेंडिस ये बेहतरीन फॉर्म में रहे हैं, लेकिन उसके बाद की जो बल्लेबाजी है इसमें दिक्कत आ रही है।
वहीं पे कोलैप्स हो रहा है ना पंकज, क्योंकि जो Sri Lanka ने पाकिस्तान के सामने किया, टॉप ऑर्डर ने परफॉर्म किया, लोअर ऑर्डर ने कुछ परफॉर्म नहीं किया और फिर वो 380 तक लेकर जा सकते थे, बट दे ऑल कोलैप्स्ड।
करेक्ट, अगर
यहां कुसाल मेंडिस की आप बात कर रहे थे पंकज, आपने कहा अच्छे फॉर्म में, वो तो बेहतरीन फॉर्म में है। 207 रन इन्होंने बनाए हैं अभी तक। समरा विक्रमा ने भी एक शतक बनाया है, पतुम निसानका ने दो अर्धशतक बनाए हैं, and finally Kusal Perera also has been among the runs. तो क्या लगता है आपको इस बैटिंग के बारे में?
एग्जैक्टली बैटिंग तो बेहतरीन है, लेकिन दिक्कत वो ये कि टॉप थ्री के बाद आगे क्या, ये बहुत बड़ा सवाल है। Kusal Mendis of course leading run scorer है Sri Lanka के लिए, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन यहाँ पर Netherlands के खिलाफ इसी मैदान पर कैसा खेलते हैं ये देखने वाली बात होगी। गेंदबाजी की अगर बात करें तो ChamikaKarunaratne पिछले मुकाबले में खेले थे बट कुछ खास काम नहीं आए। मधुशंका अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, पतिराना का फॉर्म निकल गया है, तीक्षाना और आ, मतलब ये अब ऐसा लग रहा है कि ये कॉम्बिनेशन ही पूरा गेंदबाजी का बिगड़ गया है इनका।
बिगड़ गया है, खास करके जबकि टूर्नामेंट के शुरुआत में ही वानिंदु हसरंगा रूल आउट हुए थे, तो उनका सबसे बड़ा इक्का तो इस टूर्नामेंट के बाहर है।
जी जी जी
पथिराना इंजर्ड रहे हैं, तो अभी मुझे पता नहीं अगर वो पूरी तरीके से फिट होंगे इस मुकाबले के लिए।
लाहिरू कुमारा को लिया गया था but he didn't do well.
Not at all.
Rajitha वापस आएंगे क्या नहीं, तो इस वजह से अगर इस पूरे स्क्वाड में देखें तो इवन वेलालागे भी नहीं, सिर्फ मधुशंका ही ऐसे गेंदबाज है जो चल रहे हैं। ये आंकड़े सामने आपको सच बयां करते हैं, क्योंकि Madushanka he is the only bowler who has been effective for Sri Lanka.
100%, क्योंकि Dilshan Madushanka शुरुआती दौर में जब नई गेंद के साथ आते हैं, लेफ्ट आर्म के साथ मूवमेंट उन्हें मिलता है, and I think he is been good against two good batting sides, यानी पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के सामने उन्होंने सताया, कुछ टॉप बल्लेबाजों को सताया। तो Dilshan Madushanka is definitely one very important player.
बाकी के गेंदबाजों को क्या होगा ये हम बात करेंगे, लेकिन Netherlands के स्क्वाड पर जब हम नजर डालते हैं तो एक से एक धुरंधर बल्लेबाज और खिलाड़ी यहां पर नजर आते हैं। Scott Edwards ने एज अ कप्तान बहुत जबरदस्त काम किया है। मैक्स ओडाउड, विक्रमजीत सिंह ने ठीक ठाक शुरुआत की है, लेकिन Bas de Leede और रोल ऑफ वैंडर मर्वी अड़तीस साल के युवा जो खिलाड़ी है, इन्होंने तो कमाल कर दिया है। साथ ही में पॉल मीकरन और Logan van Beek ने भी बेहतरीन किया है। आर्यन दत्त का भी यहां पर काफी अच्छा योगदान रहा है। तो ये Netherlands की टीम पूरे जोश के साथ इस मुकाबले में उतरेगी।
जोश के साथ आएंगे और अगर इन्हें स्पिन का विकल्प चाहिए तो फिर और दो विकल्प हैं इनके पास। बट अगर यहां बैटिंग की बात करें, Scott Edwards ने, देखिए आप कप्तानी पारी की बात करते हैं, पिछले मुकाबले में अगर किसी ने एग्जाम्पल सेट किया है तो वो Scott Edwards है।
तो वो स्कॉट, बिल्कुल बिल्कुल, और एकदम खराब परिस्थिति से इन्होंने निकाला। खास बात इस पूरे रिकॉर्ड में आप शीट में दोस्तों ये देखें कि सभी बल्लेबाजों ने थोड़ा थोड़ा करके उन्होंने कंबाइन किया है, जो Netherlands के लिए बहुत बड़ी बात है। बाकी की टीमें एक या दो खिलाड़ियों पर निर्भर है बड़े स्कोर के लिए, लेकिन यहाँ पूरी टीम योगदान दे रही है, ये बहुत बड़ी बात है। गेंदबाजी पर भी हम बात करेंगे तो गेंदबाजी में I think Scott Edwards and company ने बहुत ही एक इंटेलिजेंट सा रोल अपनाया है, क्योंकि लोगन वैन बीक और पॉल मीकरन ने कमाल की तेज गेंदबाजी की है।
हाँ, ये कंसिस्टेंट रहे। देखिए Bas de Leede विकेट लेते, थोड़े कभी-कभी एक्सपेंसिव होते हैं मगर विकेट लेते हैं आपके लिए। पॉल वैन बीकरन गति के साथ गेंदबाजी करते हैं, he's got that fire of a fast bowler. Logan van Beek consistent है। रूलोफ वैन डर मर्व ने एक बताया है कि एक्सपीरियंस के साथ वो किस तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। आर्यन दत्त के सिर्फ 3 विकेट है, बट मैं कहता हूं he is a much better bowler than that, क्योंकि क्लासिकल ऑफ स्पिनर की तरह डालते हैं और उन्हें विकेट और ऐसे पिचेस पर उन्हें टर्न मिलेगा।
तो गेंदबाजी में भी Netherlands के सारे ही खिलाड़ी एक दूसरे का साथ देकर wickets निकाल रहे हैं, यानी कि Sri Lanka के लिए बहुत बड़ा चैलेंज होगा, उनके सामने एक बहुत बड़ी परीक्षा होगी Lucknow के मैदान पर इस मुकाबले में अगेंस्ट Netherlands. क्या कहता है आपका प्रिडिक्टर का गणित?
हाँ, देखिए Netherlands का जो एक माइंडसेट है मुझे बड़ा अच्छा लगा है। उन्होंने कहा है कि हम हमारे अपने आप को एसोसिएट नहीं कहेंगे, so that we get out of that mindset, और उन्होंने वही दिखाया साउथ अफ्रीका के सामने।
correct,
But will lightning strike twice?
Sri Lanka या Netherlands?
मुझे लगता है Sri Lanka by just a little bit.
अब मुझे लगता है Netherlands. आपको क्या लगता है दोस्तों?
Oh.
आप कमेंट करें जरूर, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और Digital2Sports पर यूं ही बने रहे। ये था Netherlands और Sri Lanka के बीच का Lucknow में होने वाले मुकाबले का प्रीव्यू और प्रेडिक्शन।